भाई लग रहा है हैकिंग एंड लीकिंग का सीजन चल रहा है। मतलब पहले इंसोम्नियक का 1.67 टीबी का लीक, जिसमें गेम का प्लेबल बिल्ड ही लीक हो गया। Then Ubisoft के ऊपर एक अटैक हुआ, लेकिन उसने लीक को होने से रोका। और अब GTA 5 का Source Code Leak हो गया है, जिसमें GTA 5 ही नहीं बल्कि GTA 6, Bully 2, Rockstar के कैंसल्ड गेम Agent एंड और भी बहुत सारी डिटेल्स मिल रही है। तो वीडियो देखते रहो एंड आपको 10 थिंग्स बताऊंगा अबाउट this leak. लेकिन हाँ, कुछ भी लीक स्क्रीनशॉट या फिर कोड में नहीं दिखाऊंगा because वो इलीगल है। सो, सबसे पहले सवाल आएगा कि ये लीक आया कहाँ से एंड क्या ये लेजिट है। तो आपको याद होगा कि सितंबर 2022 में लैप्सस ग्रुप ने रॉकस्टार पे अटैक किया था एंड GTA 6 की 90 अंडर डेवलपमेंट फुटेजेस भी लीक करी थी। अब अगर आप मेरी वीडियोस देख रहे थे उस टाइम तो मैंने बताया होगा कि वो हैकर के पास GTA 5 का Source Code भी था, जिससे वो बेचने की बात कर रहा था इन 50 के या फिर 100 के डॉलर्स। तो चांसेस है कि उस टाइम किसी ने वो Source Code खरीद लिया होगा एंड अब क्रिसमस के दिन ही उस Source Code का लिंक एक DISCORD सर्वर पे डाल दिया। उस सर्वर के ओनर्स ने वो लिंक तो हटा दिया, लेकिन बहुतों के पास वो फाइल्स आ गई एंड अब वही लोग उस कोड को टॉर ब्राउजर पे एंड इधर उधर शेयर कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो फैले ही जा रहा है। इनफैक्ट ऐसी बातें निकल के आ रही हैं कि हैकर्स ने कई महीनों से सोच रखा था कि क्रिसमस के दिन ही रिलीज करेंगे ताकि रॉकस्टार को जानबूझ के परेशान कर सके। और क्रिसमस आपको पता है ना कितना बड़ा फेस्टिवल होता है। जैसे हिंदूज के लिए दिवाली होती है, वैसे क्रिश्चियंस के लिए क्रिसमस होता है। मतलब इस दिन वो फेस्टिवल एंजॉय करते हैं, पूरा स्टाफ छुट्टी पे होता है, अपनी फैमिली के साथ वो होते हैं एंड उसी टाइम पे ये लीक किया गया। कितने एमसी लोग हैं ये। सबसे पहले आपको मतलब समझा देता हूं कि Source Code क्या होता है। सो जो प्रोग्रामर्स या फिर कोडर्स बैठ के फास्ट फास्ट कोडिंग करते रहते हैं ना, वो एक्चुअली में जो वो कोड लिख रहे होते हैं वो Source Code ही होता है। उसमें बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस, लॉजिक, एल्गोरिदम होती है जिसके बेस पे गेम चलता है। वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी गेम का एंड उसी के बेस पे गेम के सारे फंक्शंस काम करते हैं। एंड इसलिए उसको बहुत सिक्योर रखा जाता है कि कोई गेम फाइल से उसे एक्सट्रैक्ट ना कर पाए, वरना वो कोड चोरी हो सकता है। मे बी कोई और कंपनी को पता लग जाए कि ये गेम की कोडिंग कैसे हुई है, या फिर मॉडर्स इसका यूज करके मल्टीप्लेयर एंड ऑनलाइन के लिए हैक्स एंड मॉड्स ना बना दें। अभी के लिए तो सिर्फ फोर जीबी की फाइल सामने आई है, जिसमें GTA 5 के बीटा मिशंस, ऐसे मिशंस जो कि कट कर दिए गए हैं, साथ ही दूसरे गेम्स जैसे कि Bully 2 एंड Agent की भी डिटेल्स हैं एंड इवन GTA 6 का भी कुछ पाइथन कोड सामने आया है। सो एक एक करके इन पे नजर डालते हैं। फर्स्ट थिंग ये कंफर्म हो जाती है कि प्रोजेक्ट अमेरिकाज ही GTA 6 का इंटरनल नेम था। I think project Americas के लीक 16 या फिर 17 में आने शुरू हुए थे, यानी कि 2017 के आसपास, एंड उस टाइम किसी ने विश्वास नहीं किया था। बट अब पता लग रहा है कि GTA 6 को उस टाइम प्रोजेक्ट अमेरिकाज ही बोला जा रहा था इंटरनली एंड बाद में कुछ चेंजेस हुए होंगे। Then ये पता लग रहा है कि GTA 5 के लिए शायद 8 DLCs प्लान थे। अब हाँ, हम इंडिया में रहते हैं, कुछ लोगों को डीएलसी का मतलब नहीं पता होगा। तो देखो, इसकी फुल फॉर्म होती है डाउनलोडेबल कंटेंट एंड ये किसी गेम की स्टोरी एंड मिशंस को एक्सपैंड करता है। लाइक स्पाइडरमैन का एग्जांपल लूं तो स्पाइडरमैन 1 आया था 2018 में, जो कि 20-22 घंटे का गेम था। बट फिर उसके बाद 3 DLCs भी आई जो कि 2-2 3-3 घंटे की थी एंड उसमें कुछ नए कैरेक्टर्स को इंट्रोड्यूस करा गया, जिनसे स्टोरी भी एक्सपैंड हुई एंड नए मिशंस भी आए। ऐसी डीएलसी GTA 4 के लिए भी आई थी, जो कि the Lost and Damned and the Ballad of Gay Tony. And GTA 5 की रिलीज के बाद फैंस GTA 5 की DLCs की भी डिमांड कर रहे थे। खैर रॉकस्टार ने तो नहीं निकाली, बट शायद उनके प्लान्स 8 DLCs के थे, जिसमें आता है assassination, manhunt, Norman, agent Trevor, relationship, enterprise, prologue DLC and Liberty V DLC.
इन सब डीएलसी से GTA 5 में नए मिशन ऐड होते एंड स्टोरी भी एक्सपैंड होती। लाइक Agent ट्रेवर में शायद ट्रेवर पुलिस या फिर एफआईबी का पार्ट बन के कुछ मिशन करता। लिबर्टी वी डीएलसी में शायद लिबर्टी सिटी आ जाती in the world of GTA 5। In fact 2013 में रॉकस्टार गेम्स ने अनाउंस भी किया था कि GTA 5 के लिए सिंगल प्लेयर डीएलसीज आएंगी जिसमें हम अपने फेवरेट कैरेक्टर्स की आगे की स्टोरी जानेंगे, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। एंड it's just sad कि मोस्ट ऑफ द डीएलसी जो सिंगल प्लेयर के लिए आनी चाहिए थी उन्हें मल्टीप्लेयर यानी कि जीटीए ऑनलाइन के लिए कन्वर्ट कर दिया गया। लाइक Agent ट्रेवर बन गई doomsday heist. Even prologue DLC में शायद हमें नॉर्थ यैंकटन में कुछ मिशंस करने का मौका मिलता एंड ट्रेवर, ब्रैड और माइकल की ओरिजिन स्टोरी पता लगती, बट वो भी नहीं हुआ। जीटीए ऑनलाइन की कोई हार्ट एंड सोल नहीं है, उसके अपडेट से फर्क नहीं पड़ता, वो बस दोस्तों को मजे करने के लिए है। उससे मैं कनेक्ट नहीं होता, बट GTA 5 की स्टोरी से होता हूँ, उसके करेक्टर से होता हूँ एंड हम हंड्रेड परसेंट डिजर्व करते हैं some story expansion for GTA 5। Then GTA 6 की Python Script भी थोड़ी सी लीक हो गई है। पाइथन आपको पता ही होगी, काफी पॉपुलर कोडिंग लैंग्वेज है जिसमें कोड लिखा जाता है। एंड इसी में एक इमेज मिली है जो मैं दिखा तो नहीं सकता, बट उसमें GTA 6 से रिलेटेड कुछ कोड था। अब मैं कोई कोडर नहीं हूँ, सो प्रोबेबली वेट करना पड़ेगा कि लोग उसका क्या मतलब निकालते हैं। Then हमें GTA Tokyo से भी कुछ लीक्स मिल गए हैं। मैंने आपको 10 कैंसिल्ड रॉकस्टार गेम्स वाली वीडियो में बताया होगा कि PS2 era में GTA Tokyo का भी प्लान था, मतलब एक ऐसा जीटीए जो कि टोक्यो जापान में सेट होता। सो Source Code में भी कुछ ऐसी फाइल्स मिली हैं जिनसे पता लग रहा है कि GTA Tokyo डेवलपमेंट में था और PS2 पे आता, बट फिर उसे कैंसिल कर दिया गया। नाउ जिस गेम के कैंसिल होने के शायद सबसे ज्यादा दुख है वो है Bully 2। पिछले कुछ सालों से काफी लीक्स आ रहे थे कि वो डेवलपमेंट में था, बट फिर कैंसिल कर दिया गया। एंड ये GTA 5 के Source Code के लीक में भी Bully 2 के मेंशंस मिले हैं जो फिर से कंफर्म करते हैं उसके डेवलपमेंट को। अगेन मैं वो फाइल्स के स्क्रीनशॉट्स दिखा नहीं सकता, बट हाँ ये सब वो फोर जीबी की फाइल्स में ऑलरेडी है। फिर आपको याद होगा कि रॉकस्टार गेम्स से कंप्लीटली New Game Agent पे काम कर रहा था। 2008 में ना रॉकस्टार ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ पार्टनर करके GTA 4 की डीएलसीज रिलीज करी थी, तो प्लेस्टेशन रोने लग गया कि रॉकस्टार तूने अपनी औकात दिखा दी। तो इसलिए रॉकस्टार ने कहा था कि बच्चे रो मत, हम PS3 exclusive एक गेम बनाएंगे Agent, जो कि कंप्लीटली नया गेम होगा। सो Agent गेम 2009 में अनाउंस हुआ एंड 2010 में रिलीज भी होने वाला था। और ये एक स्पाई गेम होता जो कि कैरो, डीसी एंड और भी लोकेशंस पे सेट होता है अराउंड द वर्ल्ड एंड ये टाइम होता ऑफ 1970s। ये प्रोफेशनल्स नाम की TV series and James Bond movie से इंस्पायर्ड था जो कि हाउसर ब्रदर्स को काफी पसंद थे। बट ये गेम एक सॉर्ट ऑफ डेवलपमेंट हेल में फंस गया एंड कभी रिलीज नहीं हुआ। अब इस Source Code में पहली बार Agent गेम की फाइल्स भी मिली हैं। उसके अलावा एक मैप भी मिला है जो शायद Agent गेम का ही है, बट हाँ वो मैं यहाँ पे नहीं दिखा सकता। Then कुछ ऑल्टरनेट स्टोरी एंडिंग्स भी पता चली है GTA 5 की, जो भाई बहुत ही ब्रूटल है। आपको पता ही है कि GTA 5 में तीन ऑप्शंस हैं, माइकल को मार दो, ट्रेवर को मार दो या तीनों खुशी खुशी रहो। अब जो माइकल को मारने वाली एंडिंग थी ना, उसमें ना फ्रैंकलिन माइकल को एक पुलिस के हेलीकॉप्टर ब्लेड पे डाल देता है, मतलब वो कट के मर जाता है। बाकी ट्रेवर को मारने की एंडिंग में बेसिकली उसे जिंदा लिक्विड नाइट्रोजन में जमा दिया जाता है एंड then Michael उस पर एक टू बाई फोर गाड़ी चढ़ा देता है। भाई बहुत ही ब्रूटल है एंड अच्छा ही है कि ये सब एंडिंग्स गेम में नहीं है।
फिर मिडनाइट क्लब रॉकस्टार की रेसिंग गेम्स की सीरीज है एंड भले उसका पंद्रह साल से कोई गेम नहीं आया, लेकिन वो आज भी top ten best selling racing games में आती है। अब इस Source Code से पता चल रहा है कि midnight Club 5 यानी कि सीरीज का नया गेम भी डेवलपमेंट में था। मतलब कितना दुख होता है सुन के कि ये भी एक टाइम पे डेवलपमेंट में थी बट नहीं आई। एंड यार at this point I hate GTA Online. मैं ओपनली कह रहा हूँ भाई, fuck GTA Online. GTA Online ही रीजन है जिसकी वजह से हमें GTA 5 की 8 DLCs नहीं मिली, Bully 2 नहीं मिला, Agent गेम नहीं मिला, midnight Club 5 नहीं मिला, एंड एक ऐसी GTA जो कि टोक्यो में सेट होती वो भी नहीं मिली। खैर ये तो मैं थोड़ा ज़्यादा बोल गया, GTA Tokyo तो PS2 era की थी, बट हाँ बाकी गेम्स तो भाई इसी की वजह से नहीं मिल पाए हैं एंड शायद उसी की वजह से कैंसिल भी हो गए हैं। एंड यार सोचो इतने सारे बढ़िया सिंगल प्लेयर प्रोजेक्ट्स हमें नहीं मिले एंड रॉकस्टार 10 साल से GTA Online को मिल्क करे जा रहा है। It's just sad. अब हाँ इसका मतलब ये नहीं है कि GTA Online नहीं खेलूंगा मैं, तेईस साल हो गए इस दुनिया में रहते रहते एंड ये बात समझ में आ गई है कि भाई कोई भी ऐसा नहीं है जो कि हिपोक्रेट ना हो, बट मैं जस्ट अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल रहा हूँ। इतने सारे सिंगल प्लेयर गेम्स आ सकते थे रॉकस्टार गेम्स की तरफ से, बट वो नहीं आए। बाकी अभी भी लोग कोशिश कर रहे हैं उनकी रियल आइडेंटिटी पता लगाने की जिन्होंने लीक किया। तो ऐसा लग रहा है कि ये एरियन कुर्ताज के ही दोस्त हैं। एक हमें सोशल मीडिया पोस्ट मिली जहां उसका कोई जानकार कह रहा है कि हैशटैग फ्री एरियन कुर्ताज, और उसके लिए बहुत रिस्पेक्ट बता रहा है, मतलब जैसे कि वो कोई फ्रीडम फाइटर या फिर एक्टिविस्ट हो जिसके लिए हैशटैग्स यूज करे जा रहे हो। भाई क्रिमिनल है वो, उसने फाइल्स चुराई हैं पैसे और नोटोराइटी के लिए। सो हाँ उनका प्लान शायद काफी पहले से ही था कि रॉकस्टार को तंग करेंगे Source Code Leak करके। हाँ ये सब इन्फॉर्मेशन जो हमें मिली वो इंटरेस्टिंग है और हम गेमर जैसे इन्फॉर्मेशन के लिए क्रेव जरूर करते हैं, पर जिस तरीके से मिली है ना वो गलत है एंड इनफैक्ट इलीगल है। And I feel bad for Rockstar Games के डेवलपर्स बस गेम बनाने पे फोकस नहीं कर सकते, उन्हें ये सब फालतू हैक से भी लड़ना पड़ता है। खैर हम तो मीडिया वाले हैं, मीडिया वालों को चाहे कुछ भी हो रिपोर्ट तो करना ही होता है, बट एज अ पर्सन मुझे सिंपैथी आती है उन डेव्स के लिए। खैर अभी भी देखना होगा कि आगे चल के जिन लोगों के पास Source Code है वो और क्या रिलीज करते हैं एंड क्या नई डिटेल्स मिलती हैं। ऐसा सुनने में भी आ रहा है कि 200 GB की फाइल्स और रिलीज करी जा सकती हैं। मतलब ये तो सिर्फ ट्रेलर था, पिक्चर अभी बाकी है। और डर ये है कि उस 200 GB में कहीं GTA 6 का अर्ली बिल्ड ना हो। भाई इन जोकरों के चक्कर में ना GTA 6 डिले हो जाएगा। पता नहीं 2023 में अभी भी और क्या बचा है देखने को। खैर जो भी हो, आप lazy assassin and games of India channel को सब्सक्राइब करके रख लो सो that सब कुछ पता लगता रहेगा टाइम पे। तब तक आप स्लीपिंग डॉग्स का राइज एंड फॉल देखो, स्क्रीन पे वीडियो आई रही होगी। बाकी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दो, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।